Hello guys, welcome to my YouTube channel Japanese with Vishal. And आज हम करने वाले हैं रीडिंग, और ये हमारी इस सीरीज की टेंथ वीडियो है। टेंथ वीडियो, अगर आपने पुरानी वीडियोस नहीं देखी हैं तो आपको लिंक आई बटन पे मिल जाएगा, और वहां पे आप देखना कि मैंने कितनी ही सिंपल सिंपल सी दोक्काई को सॉल्व किया है बहुत ही इजी तरीके से। आज की जो दोक्काई होने वाली है वो थोड़ी सी लेंथी है, थोड़ी सी लेंथी है। ओके, सो दोक्काई आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो। इसको शुरू करने से पहले मैं आपको अनाउंसमेंट करना चाहता हूं कि जो मैंने Japanese LANGUAGE की क्लासेस स्टार्ट की थी वो बहुत ही अच्छी चल रही हैं, और मेरे पास इस वक्त टेन टू ट्वेल्व स्टूडेंट हैं और काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है, उनको अलग-अलग चीज़ें सीखने के लिए मिल रही हैं। और अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो क्लासेस और डेमो क्लास लेना चाहते हो तो मुझे आप कांटेक्ट कर सकते हो, नीचे दिए गए ईमेल में आप कांटेक्ट कर सकते हो, और आप कमेंट में आप मुझे रिप्लाई कर सकते हो कि आपको मुझसे डिटेल्स चाहिए क्लासेस के बारे में। Okay, so let's start this video. सबसे पहले आप देखो तो यहाँ पर लिखा हुआ है तानाका। तानाका, सबसे पहले ये दो कांजी है, इसका मीनिंग होता है तानाका। तो तानाका अगर आपको नहीं भी आया यार, हमें क्या, ठीक है, हमें तो ये पता ना, सान का पता है, सान का पता है तो इसका मतलब आगे कोई नाम ही होगा ना, सान पता है, ठीक है ना। ओके, ये है तानाका सान। आगे आपको दिया हुआ है वाह, वाह ए, ये कांजी जो है ये ए की कांजी है, ए पिक्चर, पिक्चर्स की कांजी है। ए ओ मीरू, मीरू मीन्स टू सी, नोगा, नोगा पार्टिकल्स हो गए, और सुखी देश, सुखी लाइक, क्या पसंद है उसको, उसको पिक्चर्स देखना पसंद है, ठीक है, पिक्चर्स। हितोरी दे, हितोरी दे युक्कुरी तो सुकिना ए ओ मीरुतामे नी कोतोशी वा गोगात्सु नो यासुमी नी गाइकोकु ए इकु कोतो नी शिमाशिता। ये क्या बोल रहा है कि हितोरी दे मीन्स अकेला, युक्कुरी मीन्स स्लोली, आराम से बैठ के। तो युक्कुरी तो एक, तो एक उसके साथ वो पार्टिकल अटैच हो जाता है। सुकीना, सुकीना मतलब जो पसंद है उसको ए, सुकीना ए, जो ड्राइंग उसको पसंद है उसको मिरुतामेनी देखने के लिए, मिरुतामेनी, मिरुतामेनी देखने के लिए इस साल पांचवें महीने, यासुमी मीन्स छुट्टी, नी गाइकोकुए, गाइकोकु मतलब फॉरेन कंट्री को जाना, इकू मीन्स जाना, वो जो जाना चाहता था उसको उसने डिसाइड किया, कोतो नहीं शिमाशिता, हाँ ठीक है अब मैं जाऊंगा बाहर वो पिक्चर्स देखने के लिए, ठीक है ना। देमो हितोरी दे हिकोकी नी नोरू नो वा हाजिमेते दे स्कोशी शिंपाई देशता।
हितोरी दे हिकोकी नी नोरू नो वा हाजिमेते। हितोरी दे अकेला, हिकोकी नी नोरू, हिकोकी मीन्स होता है जहाज, एरोप्लेन पे चढ़ना। हिकोकी नी नोरू एरोप्लेन पे चढ़ना जो है वो पहली बार था, इसलिए थोड़ा सा उसको सुकोशी मतलब थोड़ा सा शिम्पाई मीन्स कि टेंशन देशता थी, उसको थोड़ी सी टेंशन थी। क्यों? क्योंकि वो पहली बार जहाज पे चढ़ रहा था। नेक्स्ट is Ryoko शिता कुनी देवा निहोन तो जिकान गा चिगाउ नो दे हाजिमे वा सुकोशी नेमुकु नारिमाशिता। रियोको शिता कुनी देवा, जहाँ पे वो ट्रैवल करने के लिए गया था उस कंट्री में, जो जापान का टाइम है और उसका टाइम है वो अलग होता है, इसलिए उसको नींद सी आ रही थी, ठीक है। सुकोशी नेमुकु ना नारी मास्ता, नेमुकु नारी मास्ता मतलब नींद आ गई थी उसको, ठीक है। ओके, सो नेक्स्ट इज माता थाबे मोनो मो खारा कात्ता नो दे। अगेन माता मीन्स अगेन, थाबे मोनो मीन्स ईटिंग आइटम्स, खारा मीन्स खारा कात्ता मतलब स्पाइसी थी, तो मीजू ओ थाकसान नोमी सुगीते, मीजू ओ थाकसान नोमी सुगीते, मीजू मीन्स वाटर, थाकसान मीन्स बहुत ज़्यादा, नोमी सुगिरू बहुत ज़्यादा पी लेना। ओनाका गा इताकु नाते शिमाई मास्ता, जो पेट है वो दर्द करने लग गया। ओनाका पेट, इताकु नारू दर्द करने लगना, ठीक है। ओके, सो आगे देमो मिताकाता एओ युक्री मिरु कोतो गा देखता नो दे। मिताकाता ए, मिताकाता ए जो देखना चाहता था वो वाली पिक्चर को वो युक्री मिरु कोतोगा स्लोली देखने वाला एक चीज थी जो उसने कर ली, उसने उसको स्लोली स्लोली जैसे वो देखना चाहता था वैसे उसने देख लिया। तो आगे बोल रहा है सोन्ना कोतो वा सुगु वासुरेते शिमाई मास्ता। सोन्ना कोतो वा जो ये वाली चीज थी वो सुगु इमीडिएटली जल्दी ही वासुरेते शिमाई मास्ता भूल गया था, ठीक है। क्या चीज भूल गया था? उसके पेट में दर्द हो रहा था, ठीक है। बट जब उसने पिक्चर देखी, आराम से देख ली, तो यार वो चीज़ें भूल गया, फिर पिक्चर ही देख रहा था वो, ठीक है। ओके, सो तनाका सान वा रियोको चू नी तोमोदाची नी नात्ता हितो वा क्यो देमो तेगामी ओ खाइते इमासु। तनाका सान जो है वो जो है रियोको चू नी तोमोदाची नी नात्ता हितो, रियोको चू मतलब ट्रैवलिंग के बीच में जो उसका दोस्त बना था वो वाला बंदा, तोमोदाची मीन्स दोस्त, हितो मीन्स पर्सन, ठीक है। हितो, ये हितो नो कांजी है, ठीक है, कांजी मीन्स हितो का सिंबल है। इमा देमो, इमा देमो अभी भी तेगामी ओ खाइते इमास, उसको अभी भी वो लेटर लिखते हैं। आगे हमारे आते हैं क्वेश्चंस, काफ़ी इंटरेस्टिंग था, आपको समझ आ गया होगा। आप क्वेश्चन सोल्व करने की ट्राई करना, ठीक है ना। ओके सो यहाँ पे क्वेश्चन है तनाका सान व दोना कोतो का सुखी देश का, उसको क्या चीज़ पसंद थी, कौन सी चीज़ पसंद थी, पता चल ही गया होगा आपको। बहुत ज़्यादा गर्मी है, अपना ध्यान रखिए, देखो पसीने पसीने ही आ रहे हैं। ओके सो पहला ऑप्शन है तोमोदाची तो बिजुत्सु कान नी इकु गोतो। तोमोदाची तो फ्रेंड के साथ, बिजुत्सु कान आर्ट म्यूजियम आर्ट गैलरी नी इकु कोतो, इकु कोतो मतलब दोस्त के साथ आर्ट म्यूजियम में जाना उसको पसंद है, ये पसंद था दोस्त के साथ। वो, वो दोस्त के साथ गया था क्या? नहीं, वो अकेला ही गया था, बट उसका रास्ते में दोस्त बना था। ओके सो ये ऑप्शन गलत। सेकंड इज हितोरी दे युकरी ए ओ मिरु कोतो, हितोरी दे अकेले, अकेले, युक्कुरी आराम से, ए पिक्चर, मीरू देखना, आराम से पिक्चर देखना, यस ये वाला ऑप्शन मैच करता है। थर्ड ऑप्शन क्या है, गोगात्सु नो यासुमी नी रियोको नी इकु गोतो, कि पांचवें महीने छुट्टी पे ट्रैवल करना उसको पसंद है, पांचवें महीने छुट्टी पे ट्रैवल करना उसको पसंद है, ऐसा तो नहीं बोला कहीं पे, ठीक है। ओके सो फोर्थ, फोर्थ ऑप्शन इज गाइकोको नी इत्ते तोमोदाची नी तेगामियो खाकु को, गाइकोको नी इत्ते तोमोदाची नी तेगामियो खाकु कोतो, गाइकोको नी इत्ते फॉरेन कंट्री में जाकर अपने दोस्त को खत लिखना उसको पसंद है, ऐसा भी नहीं है, वो तो जस्ट अपने दोस्त को खत लिखता है जब वो ट्रैवल पे गया था, तो वहाँ पे जो उसका दोस्त बना था उसको खत लिखता है। तो ये ऑप्शन भी गलत हो जाता, तो सही आंसर आपको पता चल ही गया होगा कि सेकंड है, उसको आराम से पिक्चर्स को देखना पसंद है। ओके सो नेक्स्ट देख लेते हैं, एक और क्वेश्चन है इसमें, हाँ एक और क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन है तनाका सान व रियोको नी इकु माए नी दोन्ना कोतो गा शिम्पाई देशता का। ओके तनाका सान जो है इसको जो रियोको से, रियोको जाने से पहले, रियोको नी इकु, रियोको जाने नो माए उससे पहले कौन सा चीज थी जो टेंशन दे रही थी, क्या चीज थी टेंशन हो रही थी, जहाज पे चढ़ रहा था इसलिए। देखते हैं। फर्स्ट ऑप्शन इज हाजिमेते हितोरी दे हिकोकी नी नोरुकोतो। हाजिमेते मतलब पहली बार, हितोरी दे अकेला, हिकोकी नी नोरू जहाज पे चढ़ना, कोतो, ठीक है। अकेला जहाज पे पहली बार चढ़ रहा था तो इसलिए उसको थोड़ी सी टेंशन थी। यस, ये ऑप्शन मैच करता है। सेकंड इज थाबे मोनो कारा, थाबे मोनो गा खारा कुते मीसु और नोमी सुगिरु कोतो। जो खाना था वो खारा था, खारा मीन्स स्पाइसी था, तो वो पानी ज़्यादा पी गया था इसलिए उसको टेंशन हो रही थी। नहीं, ऐसा भी नहीं है। तीसरा ऑप्शन है रियोको शिता कुनी नेमुकु नाते शिमाउ कोतो। रियोको जहाँ पे वो ट्रैवल करने गया था कंट्री में, कुनी मीन्स कंट्री, ये वाला सिंबल जो है, नेमुकु नाते शिमाउ कोतो मतलब वो सोने लग जाएगा, वो ऐसे नींद सी आने लग जाएगी उसको, ये वाली चीज़ उसको टेंशन दे रही थी। और नेक्स्ट ऑप्शन इज फोर्थ, मीजो ओ नोमी सुगीते ओनाका गा इताकु नारुकोतो। अगर वो पानी पी लेगा, नोमी सुगीते पानी बहुत ज़्यादा पी लेगा तो वो उसका पेट जो है वो दर्द करने लग जाएगा। सो ये वाली चीज़ उसको टेंशन दे रही थी नहीं, क्योंकि पानी तो उसने तभी पिया जब वो बाहर गया। उसने बोला था ट्रैवल करने से पहले उसको कौन सी चीज़ तंग कर रही थी, परेशान कर रही थी या फिर टेंशन दे रही थी, वो थी पहला ऑप्शन कि पहली बार वो जहाज़ पे चढ़ रहा था, उसको थोड़ी सी टेंशन थी उसकी। सो आई होप कि आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा। काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग ये वाला पैराग्राफ था और मैं चाहता हूं कि अभी आप वीडियो को देख चुके हो तो इसको एक बार दोबारा से प्रैक्टिस करो, जो जो वर्ड्स आपको पता चले हैं नए उनको लिखो एंड आपको इससे काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। और कोई भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए तो मुझे कमेंट में बता सकते हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक ज़रूर कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि आपको Japanese लैंग्वेज के रिगार्डिंग बहुत सारी नई वीडियोस मैं लाता रहूंगा, इसलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। मिलते हैं आपसे नए वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।